नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel important MCQ by Sandeep में। deled 4th semester गणित की तैयारी के क्रम में आज हम पार्ट टू लेकर आए हैं। इसमें हमने कुछ प्रश्नों को शामिल किया और उनके उत्तर आपको विश्लेषण सहित यहाँ पर हम बताएंगे, ताकि आपको एक एक प्रश्न बहुत अच्छे से समझ में आ जाए। कोई भी ऐसा प्रश्न ना हो जो आपको समझ में ना आए, क्योंकि ऐसे ही प्रश्न आपकी परीक्षा में पूछे जाने हैं। ऐसे ही प्रश्नों को अगर आप अच्छे से समझ लेंगे तो आप आने वाली परीक्षा में अच्छे से अपने प्रश्न पत्र को करके आएंगे। दोस्तों, इस समय रात के साढ़े बारह बज रहे हैं, तो रात के साढ़े बारह बजे वीडियो बनाते वक्त मुझे ये ध्यान आया कि आपको अब्दुल कलाम जी की दो लाइनें सुना दूं जो आपको बहुत ज़्यादा मोटिवेट करेंगी। सपने वो नहीं जो आप सोते वक्त देखते हैं, सपने तो वो हैं जो आपको सोने नहीं देते। मैं भी कुछ काम से जाग रहा था तो मैंने सोचा आपके लिए भी कुछ प्रश्न दे दूं, क्योंकि मैंने देखा है कि कुछ बच्चे रात में जागते हैं अपनी पढ़ाई के लिए, तो उन लोगों तक ये वीडियो पहुंच जाएगा, बाकी तो बाकी लोगों के पास तो सवेरे भी पहुंच जाएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले बता दूं, चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे का निशान जरूर दबा लीजिए। टेलीग्राम ग्रुप और फेसबुक पेज भी ज्वाइन कर लीजिए, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर ये डाटा यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये दिखा रहा है कि अड़सठ परसेंट लोग वीडियो देखते तो हैं लेकिन इसको सब्सक्राइब नहीं करते हैं। केवल इकतीस दशमलव पाँच परसेंट लोग ही चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। यहाँ पर जो आपके सामने पहला प्रश्न दे रखा है, एक वृत्ताकार फर्श का क्षेत्रफल छाछठ वर्ग मीटर है, तो फर्श का व्यास ज्ञात करो। फर्श का व्यास हमें यहाँ पर ज्ञात करना है। देखो, जो फर्श का क्षेत्रफल होता है, फर्श का क्षेत्रफल, फर्श का क्षेत्रफल कितना होता है ये आपको मालूम, ये वृत्ताकार फर्श है तो वृत्त का क्षेत्रफल कितना होता है, वो होता है पाई आर स्क्वायर। अब क्षेत्रफल दे रखा है छाछठ, तो इसमें वैल्यू निकाल दो, बाईस बटे सात into R square. R square की जब वैल्यू निकालेंगे तो छाछठ इंटू सात, ये बाईस बटे सात है, उधर जाएगा तो पलट जाएगा, ये हो जाएगा बाईस, बाईस तिया छाछठ, आर की जो वैल्यू आ गई, आर स्क्वायर की वैल्यू आ गई इक्कीस, ठीक है। लेकिन हमें चाहिए क्या, व्यास चाहिए। व्यास का मतलब है कि पहले हमें त्रिज्या पता हो, तो आर की वैल्यू निकाल लो, अंडर रूट इक्कीस मीटर, ठीक। अब हमें चाहिए व्यास। व्यास होता क्या है, व्यास होता है टू आर, यानी त्रिज्या का दो गुना, तो दो गुणे इक्कीस कर दो, तो ये आपका उत्तर आ गया दो अंडर रूट इक्कीस मीटर, ये इसका आंसर आ गया। क्लियर हो गई बात। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करके देखते हैं। प्रश्न संख्या यहाँ पर आपके सामने दो दे रखी है कि साइन ए बराबर चार बटे तीन, उसी जगह टेन की वैल्यू दे रखी है दो, ठीक है, कॉस ए की वैल्यू आपको बतानी है। तो आप इसको आसानी से कर सकते हैं क्योंकि यहाँ पर आपको फार्मूला पता होगा, टेन ए बराबर साइन ए बटे कॉस ए। अब यहाँ पर इसकी वैल्यू रख दो, टेन ए है दो, साइन साइन ए की वैल्यू कितनी है चार बटे तीन, और कॉस ए आपको निकालना है। तो क्या करो, कॉस ए को उस तरफ ले जाओ, कॉस ए बराबर ये चार बटे तीन, ये दो है, ये मल्टीप्लाई उधर मल्टीप्लाई में रखा है एक तरीके से, तो इधर आ जाएगा, ये डिवाइड में हो जाएगा। चार बटे तीन इंटू दो, तो दो से चार को काटेंगे दो आ जाएगा। कॉस ए की वैल्यू कितनी आ गई, दो बटे तीन आ गई। आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा कॉस ए की कितनी वैल्यू आ गई, दो बटे तीन आ गई। आपको ये फार्मूला ज़रूर याद होना चाहिए, ठीक है। अब अच्छा, फ़ोर्थ सेमेस्टर के लिए ट्रिग्नोमेट्री टेबल याद करना बहुत ज़रूरी है। अगर ट्रिग्नोमेट्री टेबल की आप ट्रिक चाहते हैं तो नीचे कमेंट में हमें बताइए कि हमें ट्रिग्नोमेट्री की टेबल की ट्रिक चाहिए, क्योंकि कम से कम तीन नंबर के प्रश्न जरूर पूछे जाएंगे आपकी चतुर्थ सेमेस्टर की परीक्षा में ट्रिग्नोमेट्री से। तो ट्रिग्नोमेट्री की टेबल याद होना ज़रूरी है। अगर आपको नहीं याद होती है, दिक्कत होती है याद करने में, तो आप हमें नीचे कमेंट बताइए, हम उसकी ट्रिक आपको उपलब्ध। प्रश्न संख्या तीन क्या कह रहा है, किसी वृत्ताकार पार्क की त्रिज्या 25 मीटर है, पार्क के चारों तरफ तीन मीटर चौड़ी सड़क है, सड़क का क्षेत्रफल ज्ञात करो। तो यहाँ पर कैसे इसको सॉल्व करेंगे, मान चलो कोई आपका ये दे रखा है वृत्ताकार पार्क और इसकी त्रिज्या दे रखी है 25, ठीक। अब इसी के चारों ओर, इसी के चारों ओर क्या कर रहे हैं, तीन मीटर चौड़ी सड़क बनाई जा रही, तीन मीटर चौड़ी, तो ये तीन मीटर चौड़ी है, तो ये टोटल कितना हो गया अट्ठाईस, ठीक। तो एक चीज़ समझो यहाँ पर बात, ये जो बड़ा वाला है, ठीक है, इसमें अगर छोटे वाले को घटा दें तो हमारा ये एरिया निकल आएगा कि नहीं निकल आएगा, ठीक है, यही तो है मतलब। अगर हम बड़े वाले का क्षेत्रफल निकाल कर छोटे वाले क्षेत्रफल को घटा दें तो हमारे पास जो बीच का एरिया ये बच रहा है ये निकल के आ जाएगा, ठीक है। यही यहाँ पर हम करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये समझ लो एक की त्रिज्या है 28 और एक की त्रिज्या है 25, यानी छोटे वाले की त्रिज्या है 25 और बड़े वाले की त्रिज्या 28। अगर 28 वाले को 25 में घटा दें तो ये सड़क का क्षेत्रफल निकल आएगा। देखो इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे। यहाँ पर हम लिखेंगे सड़क का क्षेत्रफल, ठीक, सड़क का क्षेत्रफल लिख लेंगे और बड़े वाले क्षेत्रफल से छोटे वाले क्षेत्रफल को घटा देंगे, तो बड़े वाले का pi r square minus pi r square, देखो पाई की वैल्यू तो सेम रहेगी, तो बाईस बटे सात को बाहर कॉमन ले लो, और बड़ा वाला है आर स्क्वायर अट्ठाईस था तो अट्ठाईस का स्क्वायर माइनस छोटा वाला आर स्क्वायर कितना है पच्चीस है, तो पच्चीस का स्क्वायर बाईस बटे सात ब्रैकेट के अंदर अट्ठाईस का स्क्वायर यानी अट्ठाईस का वर्ग कितना होता है सात सौ चौरासी, पच्चीस का वर्ग होता है छः सौ पच्चीस। अब इसको घटा दो, बाईस बटे सात गुणे सात सौ चौरासी में छः सौ पच्चीस जब घटेगा तो ये हो जाएगा नौ और ये हो जाएगा सात में दो गया पाँच और छः में सात में छः गया एक, एक सौ उनसठ, ठीक है। बाईस इंटू एक सौ उनसठ बटे सात, इसका जो आंसर आएगा चार सौ निन्यानवे दशमलव सात एक वर्ग मीटर, यानी जो सड़क का क्षेत्रफल आपका निकल के आ गया चार सौ निन्यानवे दशमलव सात एक वर्ग मीटर, ठीक है। आगे देखो, अगला यहाँ पर जो प्रश्न है आपके सामने, दो क्रमागत सम संख्याओं का गुणनफल 840 है, दोनों संख्याएं ज्ञात करो। मान लो पहली संख्या कितनी है, माना पहली संख्या बराबर x, ठीक है। अब बोला क्रमागत सम संख्या, अब क्रमागत सम संख्या तो अगली संख्या कितनी हो जाएगी, अगली संख्या कितनी होगी, क्रमागत सम संख्या कह रहा है, अगर सम ना लगाता तो x प्लस वन हो जाती है अगली संख्या, लेकिन सम कह रहा है तो इसका मतलब यहाँ क्या होगा x प्लस टू। अब इसको भी देखो समझ लो कैसे हमने x प्लस टू ही क्यों रखा। मान चलो कोई संख्या है चार, ठीक है, अब क्या हो रहा है, कोई संख्या है चार, अब इसकी जो अगली क्रमागत सम संख्या होगी, अगली अगली संख्या तो इसकी पांच होगी, लेकिन ये सम कहाँ है, अगली जो क्रमागत सम संख्या होगी वो होगी छः, इसीलिए जब चार यहाँ रखा तो चार में दो जोड़ना पड़ा तभी तो छः आ रहा है, इसीलिए यहाँ पर x में हमने दो जोड़ दिया। क्लियर हो गई बात? तो ये चीज़ समझ गए होंगे कि हमने दो क्यों जोड़ा। चलो अब आगे देखो क्या लिखा हुआ है, आगे लिखा हुआ है कि इन दोनों का जो गुणनफल है वो 840 है, इन दोनों का गुणनफल कर दो x, x प्लस टू बराबर 840, x x का स्क्वायर कर दिया, x square plus two x बराबर 840, 840 को इधर ले आओ, x square plus two x minus आठ सौ चालीस, ठीक, बराबर जीरो हो गया एक तरीके से, ठीक है। अब x square plus two x minus आठ सौ चालीस को गुणनखंड विधि से आप सॉल्व कर लो तो इसका आंसर निकल आएगा, ठीक है। 840 का जब हम गुणनखंड करेंगे तो 30 और 28 के फॉर्म में इसको तोड़ सकते हैं, तो हम कह सकते हैं एक्स स्क्वायर प्लस तीस एक्स माइनस अट्ठाईस एक्स माइनस आठ सौ चालीस, ठीक है। अब यहाँ पर इसका आंसर जब आप निकालने बैठेंगे तो एक आएगा x माइनस तीस एक ब्रैकेट में और दूसरे ब्रैकेट में आएगा x माइनस अट्ठाईस, ठीक है। तो इससे क्या होगा, x की वैल्यू तीस निकल आएगी और एक वैल्यू निकल के आएगी अट्ठाईस। तो ये चीज़ आपको समझ में आ गई। अट्ठाईस और तीस दो संख्याएं ऐसी हैं जिनका गुणनफल आठ सौ चालीस आता है। और देखो दोनों क्रमागत समसंख्याएं हैं, अट्ठाईस और उसकी जो अगली क्रमागत समसंख्या होगी वो होगी तीस। उम्मीद करता हूँ ये प्रश्न भी आपको समझ। यहाँ पर जो अगला क्वेश्चन है, एक रोलर का व्यास सत्तर सेंटीमीटर है और लंबाई चार मीटर है। पैंतीस चक्कर में रोलर कितने वर्ग मीटर चलेगा? देखो सबसे पहले यहाँ पर देख लो यूनिट सेम है कि नहीं। यहाँ पर सेंटीमीटर है, यहाँ पर मीटर है और आंसर भी मीटर में ही पूछ रहा है। जब आंसर मीटर में पूछ रहा है तो सब कुछ मीटर के अकॉर्डिंग कर लो। ये जो सत्तर सेंटीमीटर है इसको आप मीटर में कन्वर्ट कर लो। तो कैसे करेंगे, सबसे पहले यहाँ पर आप लिखो व्यास बराबर सत्तर सेंटीमीटर, ठीक है। अब इसको क्या करो, मीटर में कन्वर्ट कर दो, तो ये सौ से भाग दे दो, तो ये आपका हो जाएगा पॉइंट सेवन, ठीक है। ये व्यास है, लेकिन हमें चाहिए क्या, हमें तो चाहिए त्रिज्या, तो त्रिज्या पॉइंट सेवन अपॉन टू, ये हो गई त्रिज्या, ठीक है। अब यहाँ पर जब हमें एक चक्कर का पता चल जाए तो हम पैंतीस चक्कर में कितने वर्ग मीटर चलेगा ये पता कर सकते हैं। एक चक्कर में कितना चलता है ये निकलता है वक्र पृष्ठ से। तो जो बेलन, ये जो रोलर होता है वो बेलन के आकार का होता है, तो बेलन का जो वक्र पृष्ठ होता है, वक्र पृष्ठ कितना होगा ये निकाल लो। वक्र पृष्ठ होता है two pi R H, two pi R आपका था point seven upon two into H कितना, एच यानी लंबाई चार, ठीक है। ये दो दो यहाँ से कट जाएगा, ये सात यहाँ से कट जाएगा तो यहाँ पॉइंट वन आ जाएगा, यानी बाईस गुणे पॉइंट वन गुणे चार, यानी हम कह सकते हैं बाईस चौको अट्ठासी, आठ दशमलव आठ इसका वक्र पृष्ठ निकल के आ गया। अब यहाँ पर हमें पैंतीस चक्कर में चाहिए, अभी तो एक चक्कर का निकला है, पैंतीस चक्कर का निकालेंगे तो पैंतीस गुणे आठ दशमलव आठ कर देंगे तो ये आ जाएगा तीन सौ आठ वर्ग मीटर। उम्मीद करता हूँ कि ये चीज़ क्लियर हो गई होगी। सबसे पहले एक चक्कर में रोलर कितना चलेगा, एक चक्कर में बेलन कितना चलेगा, ये वक्र पृष्ठ के बराबर होता है। वक्र पृष्ठ निकाल लीजिए, यानी एक चक्कर का निकल आया। अब एक चक्कर का निकाल ले तो चाहे कितने भी चक्कर का पूछे आप उससे मल्टीप्लाई कर दीजिए। जब पैंतीस चक्कर में कितना चलेगा, एक चक्कर में चल रहा है आठ दशमलव आठ, तो पैंतीस से गुणा कर दीजिए, आठ दशमलव आठ इंटू पैंतीस बराबर तीन सौ आठ। तो ये चीज़ आपको क्लियर हो गई। यहाँ पर।